नमस्कार दोस्तों दोस्तों pcsacademy में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और दोस्तों इस प्रश्न को आप लोगों को करना क्या है कि जीएस थर्ड पेपर का यह प्रश्न है और प्रश्न संख्या 107 है और 200 शब्दों में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना है, ठीक है। और दोस्तों इस प्रश्न को आप लोगों को पैराग्राफ में लिखना है, हेडिंग या पॉइंट्स आप लोगों को नहीं डालने हैं, ठीक है। और जैसे एक पैराग्राफ और दूसरे पैराग्राफ में थोड़ा सा जुड़ाव होना चाहिए। आप लोगों को इंट्रोडक्शन पार्ट, बॉडी पार्ट और कंक्लूजन पार्ट में अगर एक एक आप लोग कोटेशन का प्रयोग कर देते हैं, कोई अच्छे विचारक की लाइन है, अगर उस अपना जो एक स्टार्टिंग पॉइंट है उसमें अगर कोटेशन से शुरुआत करते हैं तो आपका उत्तर और भी ज़्यादा बेहतरीन हो जाता है, ठीक है। और दोस्तों एक जीएस का ग्रुप चल रहा है, ठीक है, GS first paper, second paper, third third paper और फोर्थ पेपर का, ठीक है। तो उसको भी आप लोग चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब पर दो प्रश्न की जाती है आंसर राइटिंग की ड्राफ्टिंग, तो वहाँ पर डेली आप लोगों को चार प्रश्न की आंसर राइटिंग की ड्राफ्टिंग दी जाती है और एक टॉपिक आप लोगों को डेली प्रोवाइड किया जाता है। और तीन साढ़े तीन सौ प्रश्न प्रतिमाह जो लोग भी आंसर राइटिंग ज़बरदस्त तरीके से करना चाहते हैं तो वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप लोग व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग नीचे देख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों सबसे पहले तो देखते हैं कि प्रश्न में पूछा क्या गया है, प्रश्न क्या है उसको देखते हैं। आतंकवाद की महाविपत्ति राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए एक गंभीर चुनौती है। इस संकट से निपटने का नियंत्रण हेतु हल सुझाइए, ठीक है। और आतंकी निधियन के प्रमुख स्रोत कौन हैं, तो स्रोत आपको बताने हैं। तो पूरे प्रश्न को आप लोगों को समझना है, किस तरीके से आप लोगों को क्या लिखना है, कितने पॉइंट्स में लिखना है और जो स्ट्रक्चर है उसको बनाते हुए, उसको बताते हुए आप लोगों को अच्छी तरीके से इस प्रश्न को लिखना है। तो चलिए देखते हैं। आतंकवाद सबसे पहले देखते हैं, टेररिज्म क्या होता है। आतंकवाद जो है किसी भी देश के लिए, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ी वर्तमान समय में चुनौती बना हुआ है। अब राष्ट्रीय सुरक्षा का अर्थ ये भी होता है कि को-, कोई भी ऐसी चीज़ जो राष्ट्रहित के कार्य के अनुरूप नहीं आती, ठीक है, उसमें घुसपैठ भी हो जाती है, सीमा विवाद भी हो जाते हैं। जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच में पाकिस्तान हमेशा आतंकवाद को बढ़ावा देता है, जिससे कि यहाँ पर एक आंतरिक अशांति बनी रहे देश में। और क्या है कि ये हर तरीके से जैसे अर्थव्यवस्था को भी बहुत बड़ा खतरा पहुंचाते हैं। करते क्या हैं कि ये लोगों की तस्करी करने लगते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग कर लगते हैं और हवाला के कार्य किए जाते हैं। तो बहुत सारे व्यक्ति हैं उनके द्वारा यह कार्य किया जाता है, बहुत सारे संगठन हैं उनके द्वारा लोगों का माइंड वॉश किया जाता है और उनको अपने संगठन की तरफ जोड़ने का कार्य किया जाता है। अर्थव्यवस्था को हर तरीके से यह नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, यह मानव धन को भी हानि पहुंचाते हैं, ठीक है। और इनकी बहुत सारी अवैध गतिविधियां होती हैं जिससे लोगों को अपने आकर्षण में, अपने संगठन के साथ जोड़ने का कार्य किया जाता है, ठीक है। आतंकवाद वर्तमान में किसी भी देश के लिए अच्छा नहीं है, वो चाहे आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, किसी भी प्रकार से अच्छा नहीं है। इसके सारे बहुत सारे रीजंस होते हैं, ठीक है। अवैध गतिविधियों में और बहुत सारी चीज़ें हैं कि जैसे जो व्यक्ति हैं, व्यक्तियों को जासूस के तरीके से भेजा जाता है, आतंकवादियों को बिल्कुल एक नागरिक के तरीके से भेजा जाता है कि हाँ कोई जान ना सके, ठीक है। घुसपैठ करवाई जाती है, जो वो चाहे आपका जलमार्ग हो या सीमा से घुसपैठ होती है, तो इन इसके माध्यम से देश में आंतरिक अशांति को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि आतंकवाद से निपटने के उपाय कौन-कौन से किए जाने चाहिए। किसी भी सरकार द्वारा वहाँ के जो सूचना प्रौद्योगिकी है, ठीक है, जितने भी संचार सेवाएं हैं, इंटरनेट है, इसका विनियमन बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से किया जाना चाहिए। सख्त कानून बनाए जाने चाहिए। इंटरनेट के लिए जो सूचनाएं होती हैं वो आतंकवादियों के लिए बहुत ही ज़्यादा सुलभ उपलब्ध हो जाती हैं। वो चाहे नागरिकों का डेटा हो या कोई हथियार सामग्री बनाना है या कौन-कौन सी सामग्री उस बनाने की प्रक्रिया क्या है, तो इस पर बहुत ही कड़े निर्देशों का पालन किया जाना चाहिए सरकारों द्वारा, ठीक है। आतंक अगर आप आतंकवाद को कम करना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं, तो सबसे पहले जो आतंकवादियों के पास में है सूचना जो पहुंचती है उसका विनियमन बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से किया जाना चाहिए। वो सूचनाएं, वो चाहे आपकी वित्तीय संस्थाएं जितनी भी हैं उनकी हैं, या राजनीतिक रूप से जो गोपनीय सूचनाएं हैं वो नहीं पहुंचनी चाहिए, या सामाजिक रूप से लोगों की जानकारी जो फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर और इन सब के माध्यम से पहुंचती है, ये क्या है, ये इंटरनेट और जितने भी सूचना प्रौद्योगिकी है, उस संचार सेवाएं हैं, उनके माध्यम से जो चीज़ें पहुंचती हैं, तो इन पर कड़े दिशा निर्देश देने चाहिए, ठीक है, किसी भी सरकार को। और क्या करना चाहिए कि सख्त कानून बनाने चाहिए अगर आतंकवाद से निपटना है तो। अगर इसके प्रति कोई भी व्यक्ति संलिप्त पाया जाता है आतंकवादी गतिविधियों में, तो उसको सख्त से सख्त सज़ा दी जानी चाहिए, ठीक है। किसी भी तरीके से, वो चाहे नेता हो या कोई बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल पर्सन हो, कोई भी मतलब बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण व्यक्ति हो सरकार में या सिविल सोसाइटी में या मानवाधिकार आयोग, मतलब हर तरीके से पूरे देश में अगर कोई भी व्यक्ति आतंकवादी गतिविधियों का गतिविधियों में संलिप्त पाया जाता है तो उसको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जानी चाहिए, ठीक है। और क्या है कि सिविल सोसाइटी जो हमारा एक नागरिक समाज है, ठीक है, और एनजीओ, ये जितनी भी गतिविधियाँ हैं, कि जैसे देखिए आप आस आपका जैसे मान लीजिए एक शहर है, सिटी है, तो सिटी के अंदर अगर कोई भी चीज़ें कार्य कर रहे हैं, कोई गलत व्यक्ति कुछ कार्य करते हुए दिखाई पड़ रहा है, कुछ संदिग्ध व्यक्ति अगर देखे जाते हैं, तो उनकी सूचना जो पुलिस है, पुलिस प्रशासन को दी जानी चाहिए, ठीक है। या और कोई अथॉरिटी का व्यक्ति है तो उसको दे दी जाए, जिससे वह सूचना पाते ही उस पर आगे कार्रवाई कर सकें, ठीक है। और क्या है कि जो पुलिस प्रशासन है, पुलिस प्रशासन को और अच्छी तरीके से, हर तरीके से, वो चाहे आपका इंटरनेट के माध्यम से हो, संचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से हो, हर तरीके से इनको अच्छा बनाना है, ठीक है, इनको सक्षम बनाना है। और सक्षम बनाने के बाद जिससे ये अच्छी तरीके से त्वरित कार्रवाई के लिए हमेशा तत्पर रहें और जितनी भी गतिविधियां हैं उनकी पूर्ण जानकारी इनको होनी चाहिए। हर शहर में, हर मोहल्ले में, जो भी क्षेत्र एरिया है उसमें, तो यहाँ पर पुलिस की भूमिका और भी ज़्यादा हो जाती है। जो नागरिक समाज है, एनजीओ हैं, सोसाइटी के लोग हैं, तो इनकी भी एक जैसे होता है ना कि एक मोहल्ला, तो मोहल्ले में अगर नागरिक समाज के लोग, सिविल सोसाइटी के लोग अगर खुद ही काम करने लगे, थोड़ा सा अगर ध्यान देने लगे, तो इससे क्या है, संदिग्ध व्यक्ति अगर कोई आस पड़ोस में रहने आया है तो उसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, तो उससे क्या होगा, आतंकवादी गतिविधियों से निपटा जा सकता है। और क्या है कि आतंकवाद के खिलाफ में एक राष्ट्रीय कार्य योजना बननी चाहिए, एक रोड मैप बनना चाहिए कि आतंकवाद एक विश्व की आज के परिदृश्य में, वर्तमान परिदृश्य में बहुत ही बड़ी समस्या है और प्रत्येक देश इससे ग्रसित है। जैसे चाइना है, फंडिंग करता है पाकिस्तान को, पाकिस्तान आंतरिक अशांति हमेशा बढ़ाए रहता है घुसपैठ के माध्यम से, गोलाबारी के माध्यम से, कि भारत में अच्छी तरीके से शांति ना आ पाए, किसी भी तरीके से राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, हर तरीके से शांति ना रहे, लोगों में एक डर की भावना पलती रहे, ठीक है। तो इस तरीके से आप आतंकवाद से निप-, निपटने के उपायों को हम लोगों ने देखा। अब क्या करना है कि आप लोगों को आतंकी निधियन, जैसे मतलब उनको फंडिंग कहाँ से दी जाती है, ठीक है, जो आतंकवादी लोग होते हैं इनको फंडिंग या पैसा कहाँ से मिलता है, तो इस पर अब बात करेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये आती है कि जो मानव तस्करी होती है ये लोग अच्छी तरीके से करते हैं, उनका यूज़ भी करते हैं।
और उसके बाद ड्रग तस्करी भी होती है, हवाला का जो पैसा है इधर उधर किया जाता है, इसके द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग के द्वारा इनको एक शेयर या अन्य माध्यमों द्वारा इनको पैसे पहुंचाए जाते हैं। बहुत सारे संगठन हैं, संगठनों के द्वारा इनको पैसा मिलता है, बहुत सारे देशों के द्वारा मिलता है, ठीक है। और क्या है कि जैसे जो आतंकवादी संगठन होते हैं तो इनके स्रोत और कौन-कौन से होते हैं, जैसे कोई सड़क परियोजना है, राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है या ग्रामीण विकास की कोई परियोजना, तो उसमें क्या है ये लोग पहले फंडिंग करते हैं। फंडिंग करने के बाद जब उससे कुछ स्रोत मतलब उससे कुछ कमाई होती है, उससे कुछ धन आता है, तो उस धन में इन लोगों को शेयर मिलता है, ठीक है। तो वो समय दर समय मिलता ही रहता है। तो ये एक नेटवर्क के तरीके से काम करने लगते हैं। और जो सरकार है, सरकार के जो विनियमन कानून हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं कि वो पहचान सकें कि हाँ ये चीज़, ये व्यक्ति आतंकवादी है, ये आतंकवादी गतिविधियों में संलिप्त है, या जो पैसा है पैसा कहाँ जा रहा है, ठीक है। और क्या है कि जितने भी कॉरपोरेशंस होते हैं और खनन कंपनियों के सुरक्षा राशि के तौर पर भी लिए जाते हैं, ये एक धमकी दी जाती है कि आपको हम गारंटी देते हैं कि ये सुरक्षा आपकी करेंगे, ठीक है। और क्या है कि इनको जो जितने भी निगम कॉरपोरेशन है या बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, इनको एक सुरक्षा गारंटी के तौर पर भी एक धमकी भरे कॉल आते हैं कि आप इतना पैसा दीजिए। तो वो एक कहते हैं ना कि साधारण शब्दों में कि गुंडागर्दी के तौर पर ये लोग पैसा संगठनों के माध्यम से पैसा लेते हैं। पैसा लेने के बाद यही पैसा जो जाता है वो आपका आतंकवादी व्यक्तियों के पास में पहुंचता है, आतंकवादी संगठनों के पास में पहुंचता है। और क्या है कि जैसे बॉलीवुड में जो मूवी बनती हैं, सीरियल बनते हैं, तो इनमें भी ये लोग फंडिंग करते हैं। सबसे पहले तो फंडिंग करते हैं, तो सबसे पहले तो फंडिंग करते हैं बॉलीवुड में। और बॉलीवुड में फंडिंग करने के बाद जब मूवी बन के तैयार होती है, जब उससे कमाई होती है, वो पैसा सीधे-सीधे आतंकवादी गतिविधियों में जाता है। तो ये क्या है, एक देश में अशांति भी फैलाता है, लोगों की हत्याएं भी करवाते हैं, हर तरीके से राजनीतिक अस्थिरता को भी फैलाते हैं, ठीक है। और क्या है कि देशों के बीच प्रतिस्पर्धा के रूप में भी आतंकवाद को फंडिंग की जाती है। वो चाहे देखिए आपका पाकिस्तान हो, ठीक है, वो चाहे आपका पाकिस्तान हो या चाइना हो या यूएसए हो या आपका अफगानिस्तान हो, तो ये जितने भी इस्लामिक कंट्रीज़ हैं इनमें भी, इनसे भी ये फंडिंग आती है, ले लेते हैं ये पैसा धर्म के नाम पर, ठीक है। और बहुत से ऐसे देश हैं कि दूसरे देश को कभी शांति पूर्वक नहीं रहने देना चाहते, तो वो लोग चाहते हैं कि हमेशा अशांति पड़ी रहे, जिससे हम इनकी मार्केट ग्रैब कर सकें, ठीक है। चाइना इसी नीति का पालन करता है हमेशा कि फंडिंग करता है पाकिस्तान को, पाकिस्तान क्या करता है, इंडिया को हर तरीके से परेशान करता है। भाई अगर हम सारा दिन लड़ाई में ही व्यस्त रहेंगे तो हम अच्छी तरीके से कोई भी व्यक्ति अगर हमेशा लड़ाई में ही बिजी रहेगा तो वह अपने विकास की तरफ, विकास नीतियों की तरफ ध्यान नहीं दे पाएगा। तो ये देशों के बीच में भी एक हथियार के तरीके से यूज़ किया जाता है कि जो व्यक्ति अगर विकास को नहीं देखेगा, हमेशा युद्ध में ही बिजी रहेगा, तो होगा क्या, उसका विकास बाधित होगा। और वहाँ की मार्केट में अगर एक डिमांड जनरेट होगी तो उस डिमांड को पूरा करने के लिए वो व्यक्ति या वो देश क्या करता है, उस देश की मार्केट को ग्रैब करता है। तो ये इस तरीके से नीतियाँ चलती हैं। और क्या है कि जैसे राजनीति है, राजनीति से भी फंडिंग होती है। किसी भी कंट्रीज़ में हो, किसी पार्टी के जो नेता होते हैं, दूसरी पार्टी जो सत्ता पार्टी होती है उसको गिराने के लिए या उसको सत्तासीन पद से हटाने के लिए करते क्या हैं कि आतंकवादियों के द्वारा हमले करवाए जाते हैं। ठीक है, हर तरीके से इनको अस्थिरता, देश में अस्थिरता, अगर राजनीतिक अस्थिरता रहेगी तो उनकी सरकार जाने के चांसेस पूरे पूरे रहेंगे। उनको मुद्दे मिलते रहते हैं कि आपकी सरकार में देखिए ये ये हुए, इतनी घटनाएँ घटित हुई। तो ये क्या है, एक जरिया भी हो जाता है कि नेता लोग फंडिंग करते हैं आतंकवादियों को, आतंकवादी यहीं पर देश में आतंकवादी घटनाओं को अंजाम देते हैं, लोगों को मारते हैं, विस्फोट करते हैं और इसका फ़ायदा राजनीतिक पार्टियों के लोग लेते हैं। ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये आज हम लोगों ने ये इस प्रश्न में मैंने इतने पॉइंट्स बताए हैं। और अब क्या करना है कि इस प्रश्न में आप अपनी तरफ से भी कुछ पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं जो भी प्रश्न के अकॉर्डिंग रेलेवेंट है। तो और ऐड करने के बाद आप लोग अपना बेहतरीन उत्तर लिखिए। लिखने के बाद मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप लोग सेंड करिए। ठीक है, चलिए आज का सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन कौन सा है? जीएस फोर्थ पेपर का प्रश्न है, प्रश्न संख्या 108 है और 150 शब्दों में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना है। ठीक है, तो प्रश्न को समझते हैं। प्रश्न है क्या कि देखिए, लोक सेवा के प्रति समर्पण एक सिविल सेवक के लिए क्यों आवश्यक है, चर्चा कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले आपको बताना है कि लोक सेवा के प्रति समर्पण होता क्या है। ठीक है, क्या होती है समर्पण की भावना जो भी है। ठीक है, तो सबसे पहले तो इसी को थोड़ा सा बताइए आप। ठीक है, 150 शब्दों में लिखना है तो 50 वर्ड में आप लोगों को ये लिख दीजिए या 60 वर्ड में लिख सकते हैं। फिर उसके बाद में आप आगे बताना है कि सिविल सेवकों के लिए, सिविल सेवक के लिए आवश्यकता इस गुण की क्यों है, क्यों ज़रूरी है सिविल सेवा में। एक ब्यूरोक्रेसी में जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं तो उनके लिए यह क्यों ज़रूरी है। तो लोक सेवा के प्रति समर्पण, जो भी आप सर्विस कर रहे होते हैं, जो भी कार्य कर रहे होते हैं, उसके प्रति समर्पण भावना। ठीक है, सबसे पहली चीज़ तो यही है कि जनता और राष्ट्र की सेवा करने की एक भावना जागृत होती है। अगर लोक सेवक के प्रति या जो भी सिविल सेवक है उसके प्रति जनता या राष्ट्र के प्रति अगर वह प्रतिबद्ध है, ठीक है, और समर्पण की भावना रखती है, तभी वो जनता हित में कल्याण अच्छे से कर पाएगा। अपने जित जितने भी उसको उत्तरदायित्व दिए गए होते हैं या जो भी अधिकार दिए गए होते हैं उस पद के अकॉर्डिंग, तो वो अच्छे से निभाता है। तो जितने भी अधिकार दिए गए होते हैं एक सिविल सेवक को, वह अपने उत्तरदायित्वों को अच्छे से निभाता है। अगर यह लोक सेवा के प्रति अगर समर्पण भावना नहीं होगी, एक समर्पण भावना से कार्य नहीं करेगा, तो क्या होगा, वह अपने उत्तरदायित्वों को कभी भी पूरा नहीं करेगा। ठीक है, करेगा भी तो वो पक्षपात करके, भ्रष्टाचार करके कार्य स्टार्ट कर देगा। अगर समर्पण की भावना रहेगी तो वह निष्पक्ष रूप से अच्छे कार्य को भी प्रेरित होगा। और क्या है कि एक प्रतिबद्धता को भी यह सुनिश्चित करता है। कैसे सुनिश्चित करता है कि जैसे लोक सेवा के प्रति अगर समर्पण की उसके उस ब्यूरोक्रेट्स या सिविल सेवक के अंदर ऐसी कोई भावना है तो वह क्या होगा, प्रतिबद्ध होकर अगर दिन में उसको पंद्रह घंटे कार्य करना है तो वो कार्य करेगा, किसी भी हालत में उसको वह कार्य करना है तो करना है, प्रतिबद्ध होकर कार्य करेगा। और क्या है कि लोक सेवा की जो समर्पण, लोक सेवा के प्रति समर्पण की भावना जो है वह निर्देशित किससे होती है? अगर उसके अंदर वह कार्य करने की इच्छा होगी, फीलिंग्स होगी, अगर उसके अंदर ऐसा अंतःकरण की एक आवाज़ अगर आती है कि हाँ ये मैं, मुझे कार्य करना है और देश के लिए सेवा करनी है, तभी वह कार्य अच्छे से करेगा। नहीं तो वह इधर उधर कार्य अपने उत्तरदायित्वों से, अपनी प्रतिबद्धताओं से बिल्कुल भागता फिरेगा। ठीक है, वह अपने कभी कार्यों को पूरा नहीं करेगा। और क्या है कि जो सार्वजनिक कल्याण है, अगर लोक सेवा में लोक सेवा के प्रति समर्पण भाव है या समर्पण की भावना है तो तभी व्यक्ति सार्वजनिक कल्याण को ध्यान में रखकर कार्य करेगा, नहीं तो सार्वजनिक हितों को वह सर्वोपरि नहीं रखेगा। वो अपने हितों को या समूह के हितों को या किसी पक्षपात रूप से किसी भी व्यक्ति के हितों को ही वह आगे कर कर कार्य करना करता रहेगा। ठीक है, तो बात यही आती है, अगर लोक सेवा के प्रति समर्पण की भावना नहीं है तो जो कार्य हैं और जो उसके दायित्व हैं, प्रतिबद्धताएं हैं और जो सार्वजनिक कल्याण है उसको सुनिश्चित नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो लोक सेवा के प्रति समर्पण से ये सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं। ठीक है, एक सिविल सेवक के अंदर अगर लोक सेवा की भावना है तो इतनी सारी चीज़ों को आगे ले जाया सकता है। ठीक है, और क्या है कि अगला पार्ट देखते हैं, सिविल सेवक के लिए यह आवश्यकता क्यों है या आवश्यक क्यों है। सबसे पहली बात यही देखिए कि जो हमारी ब्यूरोक्रेसी का स्ट्रक्चर है तो उस स्ट्रक्चर में ऐसे कार्य होते हैं, बहुत ऐसी जटिल परिस्थितियों में कभी-कभी कार्य करना पड़ जाता है। बहुत सी ऐसी जगह हैं जैसे नक्सलाइट एरिया है या ऐसे इलाके हैं जहाँ पर एक आंतरिक अशांति रहती है, बहुत सारे संगठन आपस में ही लड़ते रहते हैं या बहुत सारे लोग लड़ते रहते हैं। मान लीजिए आप डीएम हैं या एसडीएम हैं, ठीक है, तो एसडीएम है, अब आप लो, आपको लोगों को समझाना है, कोई घटना हो गई, कोई संप्रदाय के रूप में अगर कोई बात हो गई, दो संप्रदायों के बीच में झड़प हो गई, तो वहाँ पर ऐसी जटिल समस्याओं को तभी आप टैकल कर पाएंगे कि जब आपके अंदर समर्पण की भावना होगी। अगर समर्पण की भावना नहीं होगी तो आप उन परिस्थितियों से भाग जाएंगे, वहाँ से आप हट जाएंगे। बहुत सी बार ऐसा होता भी है कि लोग, बहुत से बड़े अधिकारी वहाँ से जान बचाकर भागते हैं, ठीक है। कुछ मजबूरियाँ भी होती हैं और कुछ कार्य करने के प्रति इच्छा भी होती है कि नहीं, मुझे अपनी जान बचानी है, मुझे कुछ इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन उनको अधिकार और दायित्व तो यही दिए गए थे कि आप कार्यों को अच्छे से करें, निभाएं। इसीलिए सिविल सेवा के लिए यह बहुत आवश्यक है, ठीक है। और क्या है कि सबसे पहला पॉइंट हम लोगों ने देखा, जटिल परिस्थितियों में जिस तरीके से वे कार्य किए जाते हैं, एक सिविल सेवक के लिए यह जरूरी है। समर्पण भावना नहीं रहेगी तो वो अपने दायित्वों को कभी भी पूरा नहीं करेगा। और क्या है कि कार्यों को प्रभावी बनाने के लिए भी अगर समर्पण की भावना होगी तो कार्यों को वो अच्छी तरीके से करेगा, ठीक है, नहीं तो वो आनाकानी करता रहेगा। जो कार्य भी करेगा थोड़ा बहुत करेगा, पूर्ण रूप से समर्पण भाव से वह नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो है क्या कि जितने भी कार्य उसके द्वारा किए जाते हैं वह पूरे, जैसे कहते हैं नॉर्मल भाषा में कि मन लगाकर कार्य करना, ठीक है, अपना बेस्ट एफर्ट देना। तो ये चीज़ें कब होंगी? जब सिविल सेवक के अंदर एक समर्पण की भावना, एक देश सेवा की भावना, देश से प्रेम की भावना, अगर ये चीज़ें होंगी तभी वह कार्यों को अच्छी तरीके से प्रभावी ढंग से निष्पादित करेगा, ठीक है। और क्या है कि एक सहानुभूतिपूर्ण कार्यों को पूरा करना। अब इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यही है कि यदि एक सिविल सेवक के अंदर लोक सेवा के प्रति समर्पण की भावना नहीं रहती है तो उसके अंदर एक कहते हैं ना कि सहानुभूति, सिंपैथी टाइप की चीज़ें या जो भी कार्य होंगे वो बिल्कुल कहते हैं ना, एक बहुत से अधिकारी ऐसे हैं कि गुस्से में भी कार्य करते हैं, ठीक है, अनचाह ना चाहते हुए भी वो कार्य करने पड़ जाते हैं, ठीक है। वो अच्छे ही कार्य थे या बुरे कार्य थे, जैसे भी थे, ना चाहते हुए भी उसको, उस व्यक्ति को वह कार्य करना पड़ा, ठीक है। लेकिन क्या है, जनता के प्रति अगर उसकी सिंपैथी होगी तो वह खुशी खुशी अच्छे से उन कार्यों को निष्पादित करेगा, अच्छे से उन कार्यों को करेगा। और क्या है कि एक सिविल सेवक के लिए अगर लोक सेवा के प्रति समर्पण की भावना नहीं है तो क्या होगा, हमारे देश के संविधान के जो मुख्य आदर्श हैं कि एक न्याय की भावना, ठीक है, हमारे प्रस्तावना में भी कहा गया है कि जो न्याय है और समानता है इनको सुनिश्चित नहीं किया जा सकता, ठीक है। अगर लोक सेवा के प्रति समर्पण है तो वह अच्छी तरीके से क्या सही है क्या गलत है, किसी के साथ गलत तो नहीं हो रहा, सभी चीज़ों का या जो भी योजनाएँ दी गई हैं उनका वितरण जो है वो न्यायपूर्वक किया गया है, समान रूप से किया गया है। ऐसा तो नहीं है कि किसी प्रभावी व्यक्ति को आपने बहुत अच्छा दे दिया है और जो गरीब एक वंचित तबके का व्यक्ति था उसको आपने कुछ भी नहीं दिया है, ठीक है। तो उसके साथ व्यवहार में भी परिवर्तन आता है। अगर लोक सेवा ये एक सिविल सेवक होते हैं तो उनके अंदर यह जो भावना है, अगर ये भावना नहीं होगी तो वो जो उनका व्यवहार है वो भी जनता के प्रति अच्छा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और क्या है कि जितनी भी नीतियां हैं, नीतियों का क्रियान्वयन बहुत ही बेहतर तरीके से होगा, नीतियां अच्छी तरीके से निष्पादित होंगी। अब इन सब चीज़ों के लिए सिविल सेवक के लिए एक समर्पण की भावना होना बहुत ज़रूरी है, अपने कार्य के प्रति, अपने समूह के प्रति, अपनी सरकार के प्रति, अपनी जनता के प्रति, ठीक है। तो यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है एक सिविल सेवक के लिए, ठीक है। लोगों के लिए अच्छे कार्य करना, ठीक है। ये भावना तभी आएगी जब आपके अंदर वो चीज़ें हों, आप सेवा करना चाहते हो, ना कि आप पैसा कमाना चाहते हो या पावर कमाना चाहते हो या पोस्ट कमाना चाहते हो कि हाँ मुझे ये पोस्ट चाहिए केवल दुनिया को दिखाने के लिए। उस व्यक्ति के अंदर अगर लोक सेवा के प्रति समर्पण नहीं है, समर्पण की भावना नहीं है, निष्ठा से कार्य नहीं करता है, तो वह कार्यों को अच्छी ढंग से नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो दोस्तों डेढ़ सौ शब्दों में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना था, ठीक है। डेढ़ सौ शब्दों में इस प्रश्न को आप लोगों को लिखना था और इतने पॉइंट्स मैंने दिए हैं। कुछ पॉइंट्स आप भी अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं, कुछ अच्छे कोटेशन का यूज़ कर सकते हैं और किसी अच्छे विचारक की लाइंस का भी यूज़ कर सकते हैं। हेडिंग आप लोगों को नहीं डालनी है, पॉइंट्स नहीं डालने हैं, पैराग्राफ में लिखना है। लिखने के बाद इस नंबर पर आप लोगों को सेंड करना है, ठीक है। और यहाँ जो भी प्रश्न मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आते हैं तो मैं आप लोगों को pcsacademy का टेलीग्राम पर चैनल है तो उसको वहाँ पर मैं आप लोगों को दे देता हूँ, ठीक है। और दोस्तों जीएस, जीएस के पेपर और डिफेंस ऑप्शनल के जो जीएस ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप, वो भी चल रहे हैं, तो जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल पड़ी है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों प्रश्न लिखते रहिए, समय बहुत कम है और आप लोग प्रश्न नहीं लिख रहे हैं। दोस्तों आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्रश्न ज़रूर लिखते रहें, ठीक है। और जितने ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न हो सकते हैं उतना आप लोग आंसर राइटिंग करिए, ठीक है। नहीं करेंगे ये आपको बहुत परेशानी में डालेगा जाके। जिस समय आपका एग्ज़ाम आएगा उस समय आप हड़बड़ी में कार्य करेंगे, जो कार्य होंगे भी या प्रश्न लिखेंगे भी वो अच्छी क्वालिटी के नहीं लिख पाएंगे। जो चीज़ें आराम से अच्छे से सोच समझ कर जो होती हैं, विचार करके होती हैं, वो अच्छे से आंसर राइटिंग हो जाती है, ठीक है। और ये एक अच्छी लेखन शैली का विकास भी होता है। तो आप लोग लिखते रहिए दोस्तों, ठीक है। चलिए ठीक है, thank you सुनने के लिए।